नमस्कार, आइए बात करते हैं आपकी कनिष्ठा उंगली के बारे में। कनिष्ठा उंगली ज्ञान की उंगली जब सूर्य के पहले कट तक पहुंच जाए, व्यक्ति मेधावी होता है, ज्ञानवान होता है, बुद्धिमान होता है, सही भाषा शैली होती है, लोगों से सही आचरण करता है। इस प्रकार के सारे के सारे जो गुण होने चाहिए वो आपकी उंगली के अंदर अच्छी याददाश्त भी होती है। तो ये सब आपके पास में मौजूद है। अब बात करते हैं आपकी सूर्य की उंगली के बारे में। सूर्य की उंगली यशमान सम्मान के लिए जानी जाती है। यहाँ पर यदि मैं देखता हूँ तो सेकंड पर्पज पर थोड़े से स्क्रैचेज के निशान हैं, यानी कुल मिलाकर आपको अपनी व्यवहारिक स्थिति में थोड़ा आपस के लोगों से, आपके जहाँ पे आप नौकरी करते हैं उनके लोगों के साथ में ज़रा आपको थोड़ा सा एग्रेशन नहीं निकलाना है और उनसे संभल करके रहना है। इस तरह की इंडिकेशंस यहाँ पर हैं। जब शनि और सूर्य की उंगली के बीच में इस प्रकार इतना बड़ा गैप आता है तो साथ आपको जीवन में यहाँ आपको नौकरी करने के लिए घर से काफ़ी दूर ले जाएगा, जिसके कारण आप अपने जीवन में अपने माता-पिता की सेवा करवा करने से वंचित रह जाएंगे बुढ़ापे में। तो ऐसी स्थितियों को दर्शाने वाला ये गैप जाना जाता है। अब बात करता हूँ मैं आपकी शनि की उंगली के बारे में। शनि की उंगली को वर्तमान स्थिति में धन की स्थिति से देखते हैं तो यहाँ धन की आवक भी लगातार बनी हुई है। किसी प्रकार से यदि कोई बड़े रोग को देखते हैं तो कोई बड़ा रोग तो यहाँ दिखलाई नहीं देता कि कोई कमर दर्द का, लेकिन पीठ दर्द का, घुटने के दर्द की जहाँ बात करते हैं उसके लिए मैं थोड़ा पर्वत को देख लूँगा। तो अभी यहाँ से आपको सामान्य रूप से कोई रोग और साथ ही साथ धन के सामान्य आगमन है। अब बात करते हैं यहाँ पर आपके सीधा सीधा बृहस्पति की उंगली के बारे में। बृहस्पति की उंगली संतान सुख के लिए, साथ ही साथ यहाँ पर यदि देखें तो जानी जाती है वैवाहिक सुख के लिए। तो यहाँ अभी तो जब विवाह हुआ नहीं तो कोई यहाँ पर ख़राब लाइन भी नहीं बनी हुई है और साथ ही इतना इतना संतान सुख की कोई रेखा नहीं है। ईश्वर के प्रति आपकी आस्था है, ये अच्छी बात है। तो कुल मिलाकर इस बृहस्पति का फल यहाँ पर इस प्रकार से पढ़ा जाएगा। आइए बुध पर्वत की बात करते हैं। बुध का पर्वत और ज्ञान की रेखाएं, साथ ही साथ ये वो रेखाएं हैं जब व्यक्ति के हाथ में होती हैं तो यानी कि वर्तमान में भी आपके धन के स्रोत बने हुए हैं। पर्वत सम है, समपर्वत होता है तो व्यक्ति को धन का आगमन निरंतर रूप से बनाए रखता है। तो ये ऐसे संकेत यहाँ बुध पर्वत से मिलते हैं। सूर्य पर्वत को यदि मैं देखता हूँ तो सम सूर्य पर्वत काफ़ी आड़ी तिरछी रेखाओं से कटा हुआ है। जब इस तरह की स्थिति होती है तो आपके जीवन के अंदर स्थान परिवर्तन, दूर स्थान से जुड़ना, भाग दौड़, ये सब चीज़ें यहाँ पर दिखलाई पड़ती हैं। राज्य सरकार से संबंधित कार्यों में लाभ नज़र नहीं आता।
अब बात करूंगा इसके बाद में मैं शनि पर्व के बारे में। शनि का पर्व, और यहाँ पर यदि मैं देखता हूँ तो यहाँ कुल मिलाकर के ये वी का ट्रायंगल, यानी कि जीवन में हमेशा भाग्य आपका साथ देगा और धन के आगमन निरंतर रूप से आपके पास में बने रहेंगे। इस प्रकार की स्थिति को भी दर्शाने वाला ये शनि का पर्व है। तो यहाँ शनि के पर्व से जो आपको कोई घुटने की प्रॉब्लम आ गई है ये, तो वो कोई ज़्यादा दिन रहने वाली नहीं है। उसको किसी अच्छे डॉक्टर से दिखला लीजिए, वो जैसी आई है उतनी ही तेज़ी से चली जाएगी, जिसकी चिंता नहीं है, कोई रुकने वाला धंधा ये नहीं है। बात करता हूँ आपके बृहस्पति के पर्व पर। बृहस्पति के पर्व पर यदि अब मैं देखता हूँ तो थोड़ा यहाँ पर आड़ी तिरछी रेखाओं के रूप में कुछ यहाँ हल्का सा दीप जैसा बनता हुआ, यानी कि कह सकते हैं कि आपके जीवन की प्रगति रथ में कुछ बाधाएं यहाँ दिखाई पड़ती हैं, बाकी जीवन की जो आवश्यकताएं हैं वो आपको सब मिल जाएंगी। चलिए अब बात करता हूँ आपकी हृदय रेखा की। हृदय रेखा काफ़ी पीड़ित है। जब हृदय रेखा इतनी पीड़ित हो तो व्यक्ति के जीवन के अंदर वर्तमान में रोग उसको लगे हुए हैं और मन के अंदर भी वो अपने आप से ज़्यादा प्रसन्न नहीं है। इस प्रकार की रेखाओं को दिखलाने वाला ये आपका यहाँ पर हृदय रेखा का जो अनुकरण है वो दिखलाई पड़ता है। तो इस प्रकार से हृदय में पीड़ा है, मन में कुछ परेशानी है, कुछ ना कुछ रोग लगा हुआ है, इस प्रकार की रेखा वर्तमान में यहाँ पर मौजूद भी है। चलिए अब मैं बात करूंगा इसके बाद आपकी यहाँ पर सीधा मंगल रेखाओं के बारे में। ये कर्म रूपी क्षेत्र है, इस पर कर्म रेखा में हल्की हल्की रेखाएं हैं। जब इतनी हल्की रेखाएं हों तो अभी मैं समझता हूँ आप जो है, आप जो मेहनत कर रहे हैं वो मेहनत आपकी काफ़ी नहीं है, आपको और मेहनत करनी होगी और जब उसके बाद आपको ज़्यादा सफलता प्राप्त करनी होगी। अभी यहाँ पर कोई विशेष मेहनत के योग दिखलाई नहीं पड़ रहे हैं। अब बात करते हैं आपकी बुद्धि रेखा के बारे में। देखिए बुद्धि रेखा का तो बहुत मोटा सा सूत्र है, बुद्धि रेखा पीड़ित हो जाए तो व्यक्ति डिप्रेशन का शिकार होता है, अवसाद का शिकार होता है, स्ट्रेस का शिकार होता है, निराशा का शिकार होता है। ये लच्छेदार जो यहाँ पर बन रही हैं इतनी सारी रेखाएं, ये आपको बहुत परेशान कर रही हैं और ये कब तक परेशान करेंगी इसको हम आपको आगे भी बता देंगे। आपकी जन्मपत्री में यहाँ लिख लिख करके नोट करता जा रहा हूँ, तब आपके सभी सवालों के जवाब मैं इसको बोल दूंगा। तो ये यहाँ वर्तमान स्थिति बहुत ही ज़्यादा पीड़ादायक है और एक डबल रेखा बाद में जाके बन गई है जो अचानक से व्यक्ति को क्रोध दिलाती है और बने बनाए काम को बिगाड़ भी सकती है। तो इस तरीके की यहाँ पर ये रेखाएँ और आपकी अच्छी रेखा यहाँ पर कुल मिलाकर नहीं है। यहाँ मंगल के द्वितीय पर्व की बात करता हूँ, जिसको झगड़े झंझट मुकदमों के लिए जाना जाता है। अभी ये साहसिक रेखाओं के रूप में यहाँ पर रेखाएं दिखाई पड़ रही हैं, तो अभी तो साहस, साहसिक रेखाओं के रूप में ही जानेंगे इसे, कोई झगड़े झंझट की बात तो अभी नज़र नहीं आती।
यहाँ बात करते हैं आपके चंद्र पर्वत के बारे में। चंद्र पर्वत और यहाँ पर कुछ रेखाएं काट कर जब डबलिंग सा बनाएं, कुछ यहाँ हल्का सा दीप बनाएं, तो आपके जीवन के अंदर ये डिप्रेशन बिल्कुल निश्चित रूप से आपको डॉक्टर के पास तक भी पहुंचा सकता है। ऐसी मानसिक डिप्रेशन की रेखाएं हैं, लेकिन फिर भी आप जोर मार रहे हैं इनसे निकलने के लिए। ये खड़ी रेखाएं बता रही हैं और निकल भी जाएंगे, ऐसी कोई बात नहीं है। चलिए अब बात करते हैं इसके बाद में आपके सीधा सीधा यहाँ पर बुध पर्वत को जाने वाली शुक्र पर्वत से रेखाएं। शुक्र पर्वत से बुध पर्वत को जाने वाली रेखाएं जब इनका संबंध हो और ये अपने आप में आपकी आयु से निकलने का कारण बने, आपकी भाई भाग्य रेखा से निकलने का कारण बने, तो ये स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाली स्वास्थ्य रेखा का रूप है। यानी यहाँ पर स्वास्थ्य को प्रभावित करने के काफ़ी अच्छे संकेत नज़र आ रहे हैं। वर्तमान में स्वास्थ्य को आप स्वास्थ्य का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। बुद्धि की तो इसमें दो चार रेखाएं हैं तो बुद्धि की तो कोई कमी नहीं, लेकिन स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाली बहुत सारी रेखाएं यहाँ पर नज़र आ रही हैं। अब बात करता हूँ मैं आपकी भाग्य रेखा के बारे में। भाग्य रेखा, और देखिए नीचे से जाकर ये छोटा सा एक मछली का रूप बना करके चली, यानी प्रवाह आपके पास है। लगातार नौकरी कहीं ना कहीं आपको मिलती रहेगी, लेकिन बहुत सारी इसमें आड़ी तिरछी रेखाएं आपके जीवन में आगे भी हैं। यहाँ थर्टी फाइव के बाद तो बहुत ज़्यादा एक तरह से कुछ दीप बनाती हैं, कुछ ओवरलोप करती हैं, यानी आपके जीवन के अंदर दूर स्थानों से भी जुड़ना पड़ेगा, रोग का सामना भी करना पड़ेगा। ये काफ़ी संघर्ष को दर्शाने वाली रेखा है, परंतु तब भी आपके पास धन के आगमन निरंतर रूप से बनते रहेंगे। तो ये बहुत संघर्ष दिखला रही हैं अभी वर्तमान में, और आगे भी धन के आगमन आपको बने रहेंगे, चिंता की कोई बात नहीं है। संघर्ष किसके जीवन में नहीं है, है आप सभी के जीवन में। तो ये इस प्रकार की रेखाओं के रूप में जाना जाता है। अब बात करता हूं मैं यहाँ पर आपके सीधा शुक्र पर्व के बारे में। शुक्र पर्व पत्नी से संबंधों के लिए, शुक्र पर्व यहाँ पर अगर मैं देखता हूँ तो संसाधनों के लिए, या कुल मिलाकर के सामान्य सा शुक्र पर्व है। अभी पत्नी से किसी भी प्रकार से खराबी के संकेत यहाँ पर नज़र नहीं आते हैं। साथ ही साथ आप देखें तो संसाधन भी आपके पास सामान्य रूप से हैं। यहाँ पर संतान रेखाओं की बात करता हूँ तो संतान रेखाएं आपके हाथ से दिखाई नहीं पड़ती, पत्नी के हाथ दिखाना पड़ेगा, उससे पता लगेगा कितनी संतान रेखाएं आपके पास हैं। ऊपर वाला भी यदि पर्वत यहाँ देखता हूँ तो ये काफ़ी पीड़ित क्षेत्र है। देखिए ये पीड़ित क्षेत्र यदि इसी प्रकार से बना रहता है तो ये वैवाहिक जीवन के लिए भी खराब है। यानी कुल मिलाकर के अगर मेरे यहाँ से हिसाब से देखता हूँ तो जन्मपत्री में भी देख लेंगे, ये इस बात को बताता है कि यदि आप जानकारी में विवाह करें तो आपको ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि आपके हिसाब से मुझे लगता है कि पत्नी के साथ आपको काफ़ी दिक्कतें आने वाली हैं। तो जानकारी में करें तो अच्छी बात रहेगी बहुत अच्छी तरीके से, और यहाँ विवाह को प्रेम संबंध नज़र आते हैं। विवाह प्रेम विवाह बदल भी सकता है आपके वैसे विवाह में, लेकिन इसमें आपको बहुत सतर्कता बरतनी चाहिए। जन्म पत्री कुंडली मिलान आपको अवश्य कराना चाहिए। कुंडली मिलान के बिना विवाह ना करें, नहीं तो बहुत दिक्कतों में आप पड़ जन पड़ जाएंगे, ऐसी आपके हाथ की रेखाएं बताती हैं। तो ये तो सब पढ़ ली मैंने हाथ की हाथ की रेखाएं। बाकी आपकी जन्म पत्री के द्वारा यहाँ से मैंने सबका कैलकुलेशन करके रख लिया है। और अब हमारे एक्सपर्ट आशीष शर्मा जी जब आपकी जन्म पत्री बोलेंगे तो उस समय आपके एक एक सवाल का जवाब भी देंगे, आपको कौन से नग पहनने ये भी बताएंगे। तो ये अब आइए आपकी आयु रेखा को देखते हैं। यहाँ से आपकी आयु रेखा और इसके बाद में बिल्कुल यहाँ पिचहत्तर छिहत्तर वर्ष की आयु रेखा भी वर्तमान में मौजूद है। तो आयु रेखा भी काफ़ी अच्छी है और ये यहाँ पर आपकी मणिबंध रेखा भी काफ़ी अच्छी है, तो चिंता करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आइए मैं बताता हूँ आपकी जन्मपत्री के द्वारा आपके सभी सवालों को गणित करके। नमस्कार।